प्रिय दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि हमारे संबंध हमारे विश्वासी जीवन का आधार है? आपके संबंध आज लोगों के साथ कैसे हैं? परमेश्वर का वचन हमारे कलीसियाई जीवन और पारिवारिक जीवन के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश इस संबंध के आधार पर देता है और वो चाहता है कि हमारे संबंध सबके साथ उत्तम होना चाहिए। यद्यपि यह संभव नहीं है, परंतु हमारे तरफ से, अपने तरफ से इसका प्रयास एक बहुत ही महत्वपूर्ण कदम है। आइए मेरे साथ इस अध्ययन में शामिल होइए और जानिए कि परमेश्वर क्यों ऐसा कहता है और किस कारण हमारे संबंध हमारे विश्वासी जीवन का प्रथम कदम है। आइए इसमें शामिल होइए और मेरे साथ इन बातों को समझने का प्रयास करिए। प्रिय मित्रों, आपको प्रेम भरा नमस्कार। मैं परमेश्वर के अनुग्रह में आशा रखता हूं कि आप सुरक्षित और स्वस्थ हैं तथा आज पुनः परमेश्वर के वचन को सीखने के लिए Satya Vachan बाइबल अध्ययन में शामिल हैं और मैं आपका हृदय की गहराई से इस प्रसारण में स्वागत करता हूं। मित्रों, हम तीमुथियुस की पहली पत्री का अध्ययन कर रहे हैं जो कि एक चरवाहे की पत्री है, जिसका अर्थ है कि वह कलीसिया के लिए एक आधार स्तंभ है। आप अपने कलीसियाई जीवन में सुधार लाने के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं, वरन यह कहना उचित है कि आपको इसका उपयोग करना चाहिए। पौलुस आरंभ में संबंधों की बात करता है जो कलीसिया के विश्वासियों के लिए बहुत आवश्यक है। आज हमारी समस्या है विश्वासियों के मध्य असहज संबंध। हम कलीसिया में, परिवारों में और अपने अन्य विश्वासियों के साथ संबंधों में वह प्रेम नहीं देख पाते हैं जो परमेश्वर हमसे अपेक्षा करता है। दोस्तों, हमेशा याद रखिए कि यदि आपका संबंध कलीसिया में सही नहीं है तो इसका अर्थ यह है कि आपका संबंध परमेश्वर के साथ भी सही नहीं है। विश्वासी अक्सर यह विचार करते हैं कि परमेश्वर के साथ तो हमारा संबंध अच्छा है, दूसरों के साथ ठीक नहीं है तो क्या हुआ। परंतु ऐसा नहीं हो सकता मित्रों। हमारा प्रयास अपने स्तर पर संबंधों को सुधारने का प्रयास होना चाहिए। आपके मन में दूसरों के लिए मैल नहीं होना चाहिए। आज कलीसिया की यह नितांत आवश्यकता है। तो चलिए मित्रों, अपने संबंधों को सुधारने के भाव से हम अपने अध्ययन को आरंभ करते हैं।
मित्रों, आइए आज हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ेंगे और पहला तीमुथियुस के पत्र उसके अध्याय एक से अपने अध्ययन को आरंभ करेंगे। इसमें हम देखेंगे उद्धार का गीत, जिसका विषय है कलीसिया का विश्वास। यहाँ पौलुस मसीही कलीसिया के सैद्धांतिक अभिकथन पर नहीं, अपितु स्थानीय कलीसिया में झूठे शिक्षकों के विरुद्ध चेतावनी पर अपना ध्यान केंद्रित कर रहा है। वह इस बात पर बल देता है कि परमेश्वर के अनुग्रह का सुसमाचार शिक्षाओं का केंद्र बिंदु है और प्रभु से संबंधित है। तो आइए हम आगे देखेंगे प्रस्तावना। तीमुथियुस को लिखे पौलुस के प्रथम पत्र का प्रस्तावना उसकी अन्य पत्रियों से भिन्न है। आपने शायद सोचा होगा कि वे सब एक सी ही हैं, परंतु चरवाहे की पत्रियों का प्रस्तावना अन्य पत्रियों से भिन्न है। डॉक्टर मर्विन आर विंसेंट का कहना था कि पहला तीमुथियुस के संबोधन के समतुल्य पौलुस का अन्य कोई पत्र नहीं है। तो आइए हम पढ़ते हैं पहला तीमुथियुस की पत्री एक अध्याय उसके एक और दो पद। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा है, पौलुस की ओर से जो हमारे उद्धारकर्ता परमेश्वर और हमारी आशा के आधार मसीह यीशु की आज्ञा से मसीह यीशु का प्रेरित है, तीमुथियुस के नाम जो विश्वास में मेरा सच्चा पुत्र है, पिता परमेश्वर और हमारे प्रभु मसीह यीशु की ओर से तुझे अनुग्रह और दया और शांति मिलती रहे। पौलुस की ओर से जो मसीह यीशु की आज्ञा से मसीह यीशु का प्रेरित है। पौलुस तीमुथियुस के साथ अपने संबंधों के महत्व को उजागर करता है और पहले भी उसने ऐसा किया है। इफिसियों की कलीसिया को लिखे अपने पत्र एक अध्याय के एक पद में वह लिखता है, पौलुस परमेश्वर की इच्छा से यीशु मसीह का प्रेरित। अब आज्ञा और इच्छा में क्या अंतर है? दोनों एक तो हैं, परंतु पर्यायवाची शब्द नहीं है। बाइबल में व्यक्त सब आज्ञाएं परमेश्वर की इच्छा प्रकट करती हैं। यह दस आज्ञाओं से कहीं अधिक हैं। उदाहरण के लिए लिखा है कि हमें निरंतर प्रार्थना में लगे रहना है। पहला थिस्सलुनीकियों की पत्री पांच अध्याय उसके सत्रह और अठारह पद में, निरंतर प्रार्थना में लगे रहो, हर बात में धन्यवाद करो, क्योंकि तुम्हारे लिए मसीह यीशु में परमेश्वर की यही इच्छा है और उसकी आज्ञाओं में व्यक्त है। मेरे विचार में परमेश्वर की हर एक इच्छा हम पर प्रकट नहीं है। अतः परमेश्वर की इच्छा आज्ञा की तुलना में एक व्यापक शब्द है।
तथापि स्मरण रखें कि हम पर परमेश्वर की इच्छा बहुतायत से प्रकट है कि मनुष्य आज्ञाओं के पालन से ही उद्धार नहीं पाता है। इस तथ्य को दोहराना आवश्यक है, क्योंकि ऐसे बहुत से लोग हैं जो मानते हैं कि उद्धार के लिए मूसा की व्यवस्था अनिवार्य है। पहला तीमुथियुस की पत्री एक अध्याय उसके आठ पद में पौलुस लिखता है, पर हम जानते हैं कि यदि कोई व्यवस्था को उचित रूप से काम में लाए तो वह भली है। मेरे मित्रों, हम मूसा की व्यवस्था को कैसे व्यवहार में ले सकते हैं? पहले तो हमें यह देखना होगा कि व्यवस्था भली है, जैसा पौलुस रोम की कलीसिया को लिखता है, रोमियो सात उसके बारह पद में। इसलिए व्यवस्था पवित्र है और आज्ञा भी ठीक और अच्छी है। यह सच है कि व्यवस्था भली है और मनुष्यों से जिसमें कुछ भी अच्छाई नहीं, परिशुद्ध एवं पूर्ण आज्ञा पालन चाहती है, जिसके पालन में पापी मनुष्य सक्षम नहीं है। रोमियो के पत्र सात के अठारह पद में पौलुस कहता है कि हमारी देह में कुछ भी अच्छाई वास नहीं करती है। परमेश्वर की व्यवस्था या आज्ञाएं हमें इसलिए दी गई थी कि हम पर परमेश्वर की इच्छा प्रकट हो और हम पर यह प्रकट किया जाए कि पापी को उद्धार पाने के लिए व्यवस्था से हटकर एक और मार्ग अपनाना आवश्यक है। इस तथ्य को समझना ही व्यवस्था को वैधानिक रूप से अपनाना है। सुसमाचार की महिमा यह है कि वह प्रभु यीशु में विश्वास करने वाले के लिए धर्मी एवं न्यायकर्ता ठहरे। प्रेरितों के काम तेरह अध्याय उसके अड़तीस और उनतालीस पद में पौलुस ने प्रचार करते समय यह कहा था, इसलिए हे भाइयों, तुम जान लो कि इसी के द्वारा पापों की क्षमा का समाचार तुम्हें दिया जाता है, और जिन बातों में तुम मूसा की व्यवस्था के द्वारा निर्दोष नहीं ठहर सकते थे, उन्हीं सब में हर एक विश्वास करने वाला उसके द्वारा निर्दोष ठहरता है। जी हाँ, मूसा की व्यवस्था के आधार पर मनुष्य निर्दोष क्यों नहीं ठहर सकता? क्योंकि वह मृत्यु लाती है, अर्थात व्यवस्था दोषी ठहराती है। व्यवस्था हमारे उद्धार के निमित्त न थी और न है, परंतु वह इसलिए है कि प्रकट करे कि परमेश्वर महापवित्र है और हम पवित्र नहीं, अर्थात पापी हैं। अतः परमेश्वर ने हमारे उद्धार का जो मार्ग चुना वह क्रूस का मार्ग था, प्रभु यीशु का मार्ग था। यूहन्ना रचित सुसमाचार चौदह अध्याय के छह पद में यीशु ने स्वयं कहा है, मार्ग मैं हूँ, मार्ग सत्य और जीवन मैं हूँ। परमेश्वर के निकट आने का मार्ग नहीं है, परमेश्वर के पास आने का मार्ग प्रभु यीशु मसीह है। अतः जब पौलुस इफिसुस के विश्वासियों को लिखता है कि वह परमेश्वर की इच्छा से मसीह यीशु का प्रेरित है, तो वह अति सत्य कहता है। परंतु जब उसने इससे युवा सेवक को लिखा, मसीह यीशु की आज्ञा से मसीह यीशु का प्रेरित, तो उसके कहने का अर्थ है कि आज मैं यदि प्रेरित हूँ तो वह परमेश्वर की इच्छा ही से नहीं, परंतु उसकी आज्ञा के अधीन भी प्रेरित हूँ। मेरे विचार में पौलुस प्रेरित होने की इच्छा से संभवतः दूर भागता रहा होगा। मुझे पूरा विश्वास है कि उसने मूसा के समान परमेश्वर को बहाने सुनाए होंगे। वह अन्य ग्यारह प्रेरितों के समान प्रभु यीशु के संगति में नहीं रहा था। वह उसके सांसारिक जीवन में उससे परिचित नहीं था। वह तो यीशु को केवल महिमामय प्रभु के रूप में ही जानता था। उसने तो स्वयं कहा था कि वह प्रेरित होने के योग्य नहीं है, परंतु प्रभु यीशु ने उसे आज्ञा दी, मैं तुम्हें आज्ञा देता हूँ। यही कारण था कि पौलुस किसी आराधनालय में या एथेंस के भावी कहने वालों के मध्य जा सकता था या कुरिन्थ के पतित एवं भ्रष्ट पापियों में जाकर सुसमाचार सुनाने योग्य था। वह एक आज्ञा पालक सैनिक था। वह आज्ञा देकर भेजा गया था, नियुक्त करके नहीं। पौलुस को प्रेरित बनाने के लिए किसी ने उसके सिर पर हाथ नहीं रखा था। प्रभु यीशु मसीह ने उसे व्यक्तिगत अधिकार दिया था। मेरे मित्रों, यिर्मयाह को भी ऐसा ही अधिकार दिया गया था। वह एक शर्मीला मनुष्य था, एक दुखी मनुष्य था, परंतु उसने खड़े होकर परमेश्वर के अति कठोर वचन सुनाए। वह ऐसा कैसे कर पाया? वह आज्ञाओं के अधीन एक सैनिक था, परमेश्वर की आज्ञा के अधीन। आज भी परमेश्वर का वचन सुनाने वाले के पास अधिकार होना चाहिए, या फिर वह चुप रहे तो अच्छा है। यदि कोई प्रचार मंच पर खड़ा होकर कहे, यदि आप एक चलन में विश्वास रखते हैं तो शायद उद्धार पाएं, या कहे आप एक प्रकार से यीशु पर विश्वास कर लें, ऐसे घटिया मनुष्य को परमेश्वर के बारे में कुछ भी कहने का अधिकार नहीं है। पौलुस परमेश्वर के अधिकार से संपन्न था। कहता है, हमारे उद्धारकर्ता परमेश्वर। क्या परमेश्वर हमारा उद्धार करता है? निश्चय ही वह है। यूहन्ना रचित सुसमाचार तीन अध्याय उसके सोलह पद में लिखा है, परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वह नष्ट न हो, परंतु अनंत जीवन पाए। परमेश्वर ने बलिदान का प्रबंध किया और प्रभु यीशु ने इस संसार में आकर उसे पूरा किया। तब वह आगे कहता है, हमारी आशा के आधार मसीह यीशु। यह बात आपको विचित्र प्रतीत होती है, क्योंकि धर्मशास्त्र में यह बात प्रायः पाई नहीं जाती है। केवल यहाँ और कुलुस्सियों की पत्री एक अध्याय उसके सत्ताईस पद में ही है, जहाँ यह लिखा है, मसीह जो महिमा की आशा है तुम में रहता है। प्रभु यीशु ने आपको बचाने के लिए अपनी जान दी।
और आपको उद्धार की अवस्था में रखने के लिए वह आज जीवित है। वह एक दिन आएगा और आपको अपने साथ ले जाएगा और उद्धार को पूर्ण करेगा। यदि हम आज पीछे देखें तो वह हमारा विश्वास है। हमारे चारों ओर ध्यान दे तो वह प्रेम है और भविष्य को देखें तो वह हमारी आशा है। वरन हमारे संपूर्ण जीवन भर हमारी आशा प्रभु यीशु मसीह में आधारित है। कहता है तीमुथियुस, इस शब्द का अर्थ है परमेश्वर का प्रिय। वह परमेश्वर का प्रिय जन तो था ही, वह पौलुस का भी अति प्रिय था और स्थानीय कलीसियाओं का भी प्रिय था। प्रेरितों के काम, इफिसियों की पत्री और फिलिपियों की पत्री में हम पाते हैं कि तीमुथियुस का पिता यूनानी था। उसकी नानी लोइस और उसकी माता यूनिके उसके समक्ष ही विश्वास में आई थी। वह लुस्त्रा में रहता था, जहां पौलुस को पत्थरवाह किया गया था। मेरे विचार में उस समय पौलुस मृतकों में से जिलाया जा चुका था और इन सब बातों का तीमुथियुस पर बहुत प्रभाव पड़ा था, जिसके परिणाम स्वरूप उसका मन परिवर्तन हुआ। युवा होने के कारण वह शायद संशयवादी था, परंतु पौलुस के साथ घटी इस घटना ने उसे आश्वस्त किया और उनका मन परिवर्तन हुआ। मन फिराव के बाद वह पौलुस का प्रगट अनुयायी हो गया। तीमुथियुस एक प्रतिष्ठित जन था। प्रेरितों के काम सोलह अध्याय उसके दो से पांच पद में लिखा है, वह लुस्त्रा और इकुनियुम के भाइयों में सुनाम था। पौलुस की इच्छा थी कि वह उसके साथ चले और जो यहूदी लोग उन जगहों में थे उनके कारण उसने उसका खतना किया, क्योंकि वे सब जानते थे कि उसका पिता यूनानी था। और नगर नगर जाते हुए वे उन विधियों को जो यरूशलेम के प्रेरितों और प्राचीनों ने ठहराई थी मानने के लिए उन्हें पहुंचाते जाते थे। इस प्रकार कलीसियाएं विश्वास में स्थिर होती गई और संख्या में प्रतिदिन बढ़ती गईं। तीमुथियुस पौलुस के साथ सेवा करता था और तीमुथियुस की निष्ठा एवं कर्मठता को देख पौलुस ने उसे अपने विश्वास पात्रों में गिना, जबकि कलीसिया में कुछ भाई झूठे सिद्ध हुए और उन्होंने पौलुस का साथ भी छोड़ दिया था। कलीसिया में अच्छे मित्र पाना पासवान का सौभाग्य होता है। मेरी वर्षों की सेवा में मैंने कुछ ऐसे लोग देखे हैं जो आज तक प्रभु के साथ चलते हैं और मेरे निष्ठावान एवं विश्वास योग्य मित्र आज भी हैं। पौलुस अपने साथियों पर विश्वास नहीं कर सकता था, परंतु तीमुथियुस पर उससे पूरा भरोसा था। फिलिपियों के पत्र दो अध्याय उसके उन्नीस से तेईस पद में वह तीमुथियुस के लिए लिखता है, मुझे प्रभु यीशु में आशा है कि मैं तीमुथियुस को तुम्हारे पास तुरंत भेजूंगा ताकि तुम्हारी दशा सुनकर मुझे शांति मिले, क्योंकि मेरे पास ऐसे स्वभाव का कोई भी नहीं जो शुद्ध मन से तुम्हारी चिंता करे, क्योंकि सब अपने स्वार्थ की खोज में रहते हैं, न कि यीशु मसीह की। पर उसको तो तुमने परखा और जान भी लिया है कि जैसा पुत्र पिता के साथ करता है वैसा ही उसने सुसमाचार के फैलाने में मेरे साथ परिश्रम किया। इसलिए मुझे आशा है कि ज्यों ही मुझे जान पड़ेगा कि मेरी क्या दशा होगी, त्यों ही मैं उसे तुरंत भेज दूंगा। ध्यान दीजिए, कहता है विश्वास में मेरा सच्चा पुत्र है। प्रभु यीशु को ग्रहण करने में पौलुस ने तीमुथियुस का मार्गदर्शन किया था और उनमें बहुत घनिष्ठता थी। कहता है, पिता परमेश्वर और हमारे प्रभु मसीह यीशु की ओर से तुझे अनुग्रह और दया और शांति मिलती रहे। यह पौलुस के अन्य पत्रों के अभिवादन जैसा प्रतीत होता है। जी हाँ, पौलुस अनुग्रह और शांति शब्दों का प्रयोग करता था, परंतु हमारे पास यहाँ एक और शब्द है, दया। दया शब्द पुराने नियम में काम में लिया जाता था और वह अनुग्रह के तुल्य है। पुराने नियम की बलि ने परमेश्वर के पवित्र, धर्मी और न्याय सम्मत सिंहासन को दया आसन बनाया था। परमेश्वर के निकट आकर हम न्याय की खोज नहीं कर सकते, क्योंकि हम वहां दोषी ठहराए जाएंगे। हमें परमेश्वर से जिस बात की आवश्यकता है वह है उसकी दया। और परमेश्वर ने सब प्राणियों के लिए दया का प्रावधान किया है। आपको जितनी दया चाहिए परमेश्वर के पास है। तथापि दया वैसे ही है जैसे बैंक में रखा आपका पैसा, जो चेक लिखे बिना काम में नहीं आता। यहाँ आपका चेक विश्वास है। परमेश्वर दया का धनी है, परंतु आपके उद्धार के लिए उसके अनुग्रह की आवश्यकता है। परमेश्वर आप पर दयावंत है और आप पर ही नहीं, संसार के सब पापियों पर दयावंत है, यहाँ तक कि उसके निंदकों और उसका त्याग करने वालों और उससे फिर जाने वालों पर भी वह दयावंत है। वह धर्मी और अधर्मी दोनों पर मेह बरसाता है। वह अपनों के साथ भी पक्षपात नहीं करता है। आज पापी और धनवान अधिक समृद्ध होते जा रहे हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि वे परमेश्वर के भक्तों से अधिक अच्छे हैं। परमेश्वर पापियों के साथ भी दयावान है, परंतु जब आप परमेश्वर के निकट आते हैं तो आपको विश्वास का कदम उठाना होता है। विश्वास का चेक लिखें और परमेश्वर अनुग्रह के द्वारा आपका उद्धार करेगा। मेरे मित्रों, ये तीनों शब्द प्रेम, दया और अनुग्रह एक प्रकार की त्रिएकता है। परमेश्वर का प्रेम उसकी दया और उसके अनुग्रह के अभ्यास से पूर्व उपस्थित था।
परमेश्वर प्रेम है, यह उसका स्वभाव है, उसका गुण है। परमेश्वर की दया वह है जो पापी मनुष्य की आवश्यकता के लिए प्रबंध करती है। अतः अनुग्रह उसमें वह गुण है जो निर्मोल उद्धार प्रदान करता है, क्योंकि उसकी पवित्रता की अनिवार्यताएं स्वतः ही पूरा हो जाती है। अब इसलिए क्योंकि परमेश्वर दयावान है, आप उसके पास आ सकते हैं और वह अपने अनुग्रह के द्वारा आपका उद्धार करेगा। जी हाँ, आपको उसके लिए भेंट लाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप जो कुछ लाएंगे वह मैले चित्रों के समान होगा। भले काम करने वाला सोचता है कि उसे परमेश्वर के दया की आवश्यकता नहीं है। उसके विचार में वह कर्मों द्वारा उद्धार पाएगा। एक मनुष्य जो मरने पर था, उसने मुझसे पूछा, प्रचारक जी, आपको मुझे यह बताने की आवश्यकता नहीं कि मुझे मुक्तिदाता प्रभु यीशु की आवश्यकता है और यह कि मुझे परमेश्वर के अनुग्रह तथा दया की आवश्यकता है। मुझे इसकी आवश्यकता नहीं है। मैं जैसा हूँ वैसा ही उसके समक्ष खड़ा होने योग्य हूँ। और फिर उसने अपने कर्मों की गाथा मुझे सुनाई। वह समाज सेवा, अनाथालय, अनेक प्रकार के परोपकारी सेवाओं में सहकारी था। वह एक परोपकारी था और परमेश्वर के समक्ष उसी के आधार पर खड़ा होना चाहता था। मेरे मित्रों, कर्मों द्वारा उद्धार आपकी आवश्यकता में कुछ नहीं कर पाएगा। परमेश्वर का उद्धार निसंदेह भले काम करने में आपकी सहायता करेगा, ऐसे भले काम जो परमेश्वर के समक्ष ग्रहण योग्य हैं। मनुष्य की धार्मिकता परमेश्वर की दृष्टि में मैले चित्रों के समान है। पौलुस यहाँ जो कहता है, वरन अपने सब चरवाहे के पत्रों में जो कहता है, वह उसकी अन्य पत्रियों में कहीं नहीं पाया जाता है। अतः स्पष्ट है कि अपने सार्वजनिक प्रचार और लेखों की तुलना में उसने इन दोनों सेवकों को घनिष्ठता में तथा व्यक्तिगत रूप में यह पत्र लिखे थे। क्या आप में यह हार्दिक इच्छा उत्पन्न नहीं होती कि आप भी पौलुस के समान प्रचार यात्राओं में होते और आपको भी अवसर प्राप्त होता कि आप उस महान प्रचारक को उसका मन मस्तिष्क खोलते देखते? मेरे प्रियो, परमेश्वर का आत्मा हमारे मध्य है और तीमुथियुस को लिखे पौलुस के पत्र द्वारा हमसे बातें कर रहा है। यद्यपि तीमुथियुस को लिखा प्रथम पत्र व्यक्तिगत एवं घनिष्ठ है, उसका अभिप्राय कलीसिया के प्रबंधन से भी है, अर्थात स्थानीय कलीसिया जो समुदाय में स्वयं को विश्वासियों की देह प्रकट करती है, उसकी व्यवस्था से है। मैं यहाँ एक बात करना चाहता हूँ। शायद मुझ में उपस्थित पासवान यह कह रहा हो कि प्रत्येक विश्वासी को कलीसिया का सदस्य होना आवश्यक है। उसे स्थानीय कलीसिया के साथ अपनी पहचान बनाना आवश्यक है।
आगे कहता है, पिता परमेश्वर। परमेश्वर पौलुस का पिता था, वह तीमुथियुस का भी पिता था, और आज यदि आपने प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण किया है तो वह आपका भी पिता है। वह मेरा पिता है, क्योंकि मैंने प्रभु यीशु को ग्रहण किया है और मैं परमेश्वर के परिवार में पाला पोसा गया हूँ। यह हमारे लिए कैसा महान सौभाग्य है। पौलुस एक यहूदी फरीसी था और उस समय उसे परमेश्वर को पिता कहने का सौभाग्य प्राप्त नहीं था। हम देखते हैं लिखा है, हमारे प्रभु मसीह यीशु। यदि स्थानीय कलीसिया में कुछ भी किया जाए तो वह केवल प्रभु यीशु के नाम में किया जाए या उसकी आज्ञा के अनुसार किया जाए। वह कलीसिया का सिर है, वह प्रभु है। प्रभु यीशु ने कहा, तुम मुझे हे प्रभु हे प्रभु तो कहते हो, परंतु मेरी आज्ञा नहीं मानते। क्या वह आज हमसे भी ऐसा ही कह रहा है? उसने पहले ही चेतावनी दे दी थी कि न्याय के दिन अनेक लोग कहेंगे, हे प्रभु, क्या हमने तेरे नाम में यह नहीं किया, वह नहीं किया? हम तो तेरे लिए दीमकों की नाई व्यस्त थे। और वह उनसे कहेगा, मैं तो तुम्हें जानता भी नहीं, मैं जानता भी नहीं कि तुम यह सब मेरे नाम से करते हो, क्योंकि तुमने मेरी इच्छा की खोज नहीं की, तुमने मेरी आज्ञा मानने का प्रयास नहीं किया। जी हाँ, हमारा उसे प्रभु कहना ही पर्याप्त नहीं है, हमें प्रभु की आज्ञा भी मानना आवश्यक है। क्या आज आप प्रभु की आज्ञाओं को मानते हैं? क्या आप उसके अनुसार अपने जीवन को जीते हैं? यदि नहीं तो ये प्रश्न आपके लिए भी है। परमेश्वर आज के इस वचन के द्वारा आप सबको आशीष दे।
प्रिय दोस्तों, हमने देखा कि आज संसार में ऐसे बहुत से लोग हैं जो सोचते हैं कि वे भले कामों के द्वारा परमेश्वर को प्रसन्न कर सकते हैं। वे विचार रखते हैं कि संसार में उनके अच्छे कार्यों के कारण परमेश्वर उन्हें अपने स्वर्ग राज्य में स्थान दे देगा। पर दोस्तों, ऐसा नहीं है। यदि ऐसा होता तो व्यवस्था ही सभी के लिए पर्याप्त होती। हम व्यवस्था द्वारा ही पापी और पवित्र ठहरा दिए जाते हैं और यीशु को अपना बलिदान इस बात के लिए देना नहीं पड़ता। यदि हम भले कामों के द्वारा परमेश्वर के सन्मुख जाने का विचार रखते हैं तो हम यीशु के बलिदान को व्यर्थ ठहराते हैं। ऐसा करके लोग परमेश्वर की आज्ञा का अपमान करते हैं। आज संसार की आवश्यकता है यीशु का लहू, वह बलिदान जो उस क्रूस पर दिया गया, और उसका कारण है कि हमारे पापों के बदले किसी को तो मरना था। यदि हम पापों में मरना नहीं चाहते हैं तो हमें यीशु के उस बलिदान को ग्रहण करना होगा जो हमारे स्थान पर बलिदान किया गया। यदि हम उस बलिदान को स्वीकार नहीं करते हैं तो हम अब भी अपने पापों में पड़े हुए हैं।
याद रखिए, या तो आपके पाप उस क्रूस पर यीशु के ऊपर होंगे या आपके स्वयं के ऊपर। पाप का हमारे जीवन में केवल दो स्थान हो सकता है। मित्रों, आज मैं आपसे ये प्रश्न पूछना चाहता हूँ, आपके पाप आज किस स्थान पर हैं? आपके ऊपर या प्रभु यीशु मसीह के क्रूस के ऊपर? यदि आज भी आप अपने पापों का बोझ उठाकर जीवन जी रहे हैं और उसे उतारना चाहते हैं, तो इसी वक्त, इसी समय आप परमेश्वर से विनती कर सकते हैं और उसे यीशु पर डाल सकते हैं। आज हमें कलीसिया में तीमुथियुस जैसे विश्वासियों की आवश्यकता है, जिस पर पौलुस भरोसा रखता था और परमेश्वर भी भरोसा रखता था। आइए मित्रों, हम परमेश्वर से ऐसे जीवन जीने के लिए प्रार्थना करें और उन विश्वासयोग्य जनों के लिए धन्यवाद दें। आइए प्रार्थना करें। हमारे स्वर्गीय पिता परमेश्वर, हमारे प्रभु यीशु क्रिस्त में हम आपका धन्यवाद देते हैं कि आपने हमारे पापों के लिए वो स्थान ठहराया जहाँ पर हम अपने पापों का बोझ उठाकर उसे उतारकर प्रभु यीशु क्रिस्त के ऊपर डाल सकते हैं और पापों से स्वतंत्र हो सकते हैं। पिता, हमारी आज विशेष प्रार्थना है हमारे संबंधों के लिए, हमारे परिवार के अंदर, कलीसिया के अंदर जो हमारे संबंध बिगड़े हुए हैं, माता-पिता और बच्चों के बीच, पति और पत्नी के बीच, और ऐसे अनेक संबंध हैं प्रभु हमारे परिवारों में, कलीसिया में, कलीसिया और पास्टर के बीच, जहाँ पर प्रभु एकता नहीं है, मेल नहीं है। प्रभु अनुग्रह करना कि हमारे ये संबंध जो हमारे आत्मिक जीवन का प्रथम कदम है, यहाँ पर हम सिद्ध पाए जाएं। हमारे हृदय प्रभु किसी भी प्रकार के बुरे विचार, मैल और दूसरों के प्रति प्रतिशोध से दूर होने पाए और हम अपने हृदय और मन को शुद्ध और पवित्र रखें। पिता, आप ही हमें ऐसा करने की सहायता प्रदान करें। पिता, जहां हमारे इन प्रिय लोगों के परिवारों में संबंध बिगड़े हुए हैं, वे आज ही इन संबंधों को सुधारने के लिए एक कदम उठाएं, जिसके द्वारा से प्रभु आपकी महिमा इनके जीवन से प्रकट हो। धन्यवाद के साथ पिता इस विनती को यीशु क्रिस्त के नाम से मांगते हैं, आमीन। प्रिय दोस्तों, अगले प्रसारण में हम इस अध्ययन को आगे बढ़ाएंगे। मुझे उम्मीद है कि आज के अध्ययन ने आपके हृदय से बातें की हैं और आप उचित कदम उठाएंगे और जहाँ-जहाँ आपके संबंध बिगड़े हुए हैं आप उसे सुधारेंगे। परमेश्वर आपको आशीष दे और अपना अनुग्रह आप पर बनाए रखे।
आइए अब हम प्रश्नों को देखें। पिछले प्रश्न का उत्तर है बी, चरवाहे की पत्रियाँ। तीमुथियुस की पहली और दूसरी पत्री तथा तीतुस की पत्री को चरवाहे की पत्रियाँ कहा जाता है। आज के अध्ययन पर आधारित प्रश्न है, परमेश्वर ने मनुष्य के पापों से उद्धार का मार्ग खाली स्थान के द्वारा स्थापित किया। ए, बलिदान चढ़ाने, बी, व्यवस्था पालन, सी, यीशु की क्रूस पर मृत्यु, डी, परोपकार भले कार्य करने। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।